अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. मैं हूं निशाद और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूं Hydrabadi Famous Tahura Drink. मैं आपसे शेयर कर रही हूं जो कि बहुत ही फेमस ड्रिंक है, जो समर में ये बहुत ही स्पेशल माना जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे और जो इंग्रेडिएंट हमें लगने वाले हैं वो लिए हैं। उसमें मैंने फोर कप जो है वो मिल्क लिया है, जो कि मलाई वाला मिल्क है और ठंडा मिल्क है। और फिर जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है खस सिरप। तो मैंने हाफ कप खस सिरप लिया है। फिर मैंने हाफ कप जो है वो फ्रेश क्रीम ली है। वन टेबलस्पून जो खोया मैंने यहाँ पे लिया है। मैंने ड्राई फ्रूट्स में पिस्ताशू और आलमंड्स जो है वो फिफ्टीन टू ट्वेंटी लिए है। और मैंने यहाँ पे लिया है ग्रीन इलायची। तो फर्स्ट हम इन सभी इंग्रेडिएंट को क्या करेंगे कि एक मिक्सी जार में लेंगे, उसमें हम इसे ऐड कर देते हैं। तो फर्स्ट मैंने पिस्ताशू ऐड किया है, फिर हम इसमें ऐड करेंगे वो है आलमंड्स, और फिर हम ऐड करेंगे इसमें ग्रीन इलायची जो मैंने फाइव टू सिक्स ग्रीन इलायची ली है, तो वो हम ऐड कर देते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे जो है वो है खस सिरप जो मैंने हाफ कप लिया है। और ये ऐड करने के बाद में हम इसमें नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है वो ऐड करेंगे जो कि है खोया। तो खोया मैंने वन टेबलस्पून लिया है। अगर आपको ज़्यादा खोया पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो वन टेबलस्पून मैंने ऐड किया है। अगर आपको और पसंद है तो और एक्स्ट्रा वन टेबलस्पून आप इसमें ऐड कर सकते हो। ये ऐड करने के बाद में हम इसे मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने के बाद में मैं इसमें वापस इसमें ऐड कर रही हूँ जो है वो है फ्रेश क्रीम जो हमने हाफ कप ली थी। तो इसे मैं वापस से मिक्सर में ग्राइंड करके लेती हूँ। ग्राइंड करने के बाद में हमारा ये मिक्सचर इसका एक स्मूथ पेस्ट बन गया है। फिर इस पेस्ट को हम जो है वो हम हमारे मेन जो मिल्क है उसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मुझे एक्स्ट्रा शुगर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि खस सिरप जो है उसमें ऑलरेडी शुगर रहता है, तो इस मिल्क के साथ वो अपने आप बैलेंस हो जाता है। तो एक्स्ट्रा शुगर कर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मिक्स होने के बाद में हम इसे ठंडा होने के लिए तीन घंटे फ्रिज में रख देते हैं। तो दो तीन घंटे रखने के बाद में जो है वो हमारा Tahura Drink जो है वो पीने के लिए रेडी हो गया है। मैं यहाँ पे उसे कुछ ड्राई फ्रूट्स के साथ में गार्निश कर रही हूँ। और ये जो ड्रिंक है वो बहुत ही स्पेशल ड्रिंक है जो कि समर में मोस्टली इसे पिया जाता है। Hydrabadi Famous Drink है और ये Tahura जो है वो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। आप इसे रमज़ान में इफ्तार के इफ्तार में भी इसे बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही refreshing drink है।
और आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी इसे शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं हम हमारे नए वीडियो में। टिल then बाय, अल्लाह हाफिज़।